हेलो दोस्तों आप लो तो आज हम बनाने जा रहे हैं एक करी एक करी बनाने के लिए हमें चाहिए एक उसको हमने पहले से उबा लिया अब हम उसको फ्राइ करने के लिए कड़ाई में डालते हैं जब तक आप फ्राइ होते हैं तब तक आप हमारे चानल को सब्सक्राइब कर ल प्रभी ते धालना हैं आद्रक लैसन और मीर्च का। यूझे बाद हम इसमें डाला है टमातर। टमातर डाल यह तो चलायेंक्त को गलाने के लिए हमने डाला हैं नमक फलली और लाल मिर्च यह मीर्च हुमारे घर की कुटिा हुई है मसाला हम बहात में डालते अब हम इसको चलाते हैं, जब तक टमाठर गल जाते हैं, तब तक आप हमारे चानल को सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक करना ना भूलिएगा और ये एक करी अपने घर में बना करके ज़रूर देखना बहुत टेस्टी लगती है आप खाओगे ना तो उल्लिया चाटते रहाजाओगे मैं बता रही है अब हमने इसमें डाल दिया, हमने मसाला, एक और लस्टन डाल दिये इसको अच्छे से चला लेंगे, थोड़ा से थोड़ी दिर हम इसको फिर मोल लेंगे उसके बाद इसमें पानी डालना है, जितना हमें पानी चाहिए, जितनी आपको करी चाहिए, आप उतना पानी डाल लो और अब ये बस थोड़ी देर में तेयार हो जाएगा, खत्य इसमें उबालाना शुरू हो गया अब आप इसको सर्फ करिए, रोटी और चावल के साथ अब खा सकती है, मैं इसको सर्फ करने जा रहे हूँ, मुझे ये रोटी और चावल दोनों के साथ पसंदे तो I hope you all like it, अपने घर में बना के सरू देखना और मुझे कमेंट सेक्शन में बताना न भूला और हाँ, चैनल को like, share and subscribe करना मत भूला Have a good day